हेलो एवरीवन, आप सभी का फिर से स्वागत है। ये BPSC previous year question का संग्रह है। 1992 से अब तक जितने भी प्रश्न पूछे गए उन सभी प्रश्नों को डिस्कस करेंगे। देखिए, इससे पहले हम लोगों ने हिस्ट्री और पॉलिटी को बेहतरीन ढंग से डिस्कस किया है। हिस्ट्री और पॉलिटी को कंप्लीट कर लिया है। इनसे जुड़े जितने भी प्रश्न पूछे गए थे उन सभी प्रश्नों को भी हम लोगों ने कंप्लीट किया, डिस्कस किया। आज का जो सेशन है सामान्य भूगोल के बारे में डिस्कस करेंगे। सामान्य भूगोल में सबसे पहले विश्व का जो भूगोल है, विश्व के भूगोल से जुड़े जितने भी प्रश्न पूछे गए हैं उन सभी प्रश्नों को डिस्कस करेंगे। मैं बता दूं, इसका पीडीएफ अवेलेबल है। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो Telegram channel, Telegram quiz group या चैनल के कम्युनिटी बॉक्स में जाइए, वहां पे इसके रिगार्डिंग में इंफॉर्मेशन को अपडेट कर दिया गया है। तो चलिए पहला प्रश्न देखते हैं। विश्व का जो भूगोल है, इनसे जुड़े जो पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा तारामंडल का भाग नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा तारामंडल का भाग नहीं है? इसका सही जवाब हो जाएगा निहारिका, डी ऑप्शन। सौर मंडल का निर्माण लगभग 4.6 बिलियन वर्ष पूर्व हुआ था। सौर मंडल में सूर्य और ऐसे खगोलीय पिंड सम्मिलित होते हैं जो गुरुत्वाकर्षण बल के द्वारा उससे जुड़े रहते हैं। इनमें ग्रह, बौने ग्रह, प्राकृतिक उपग्रह, क्षुद्र ग्रह, उल्काएं, धूमकेतु और खगोलीय धूल आदि शामिल हैं, जबकि निहारिका सौर मंडल का भाग नहीं है। सूर्य एक तारे के रूप में है, इसको ध्यान रखिएगा। सेकंड प्रश्न है, उस वैज्ञानिक का नाम बताइए जिन्होंने सर्वप्रथम खोज की कि पृथ्वी सूर्य के चारों ओर घूमती है। उस वैज्ञानिक का नाम बताइए जिन्होंने सर्वप्रथम खोज की कि पृथ्वी सूर्य के चारों ओर घूमती है। इसका सही जवाब हो जाएगा कोपरनिकस ने यह बात कही थी। 1514 ईस्वी में एक हस्तलिखित पुस्तक लिटिल कमेंटेटरी में कोपरनिकस ने उस सिद्धांत का प्रतिपादन किया था जिसमें कहा गया था कि सूर्य ब्रह्मांड के केंद्र में है तथा पृथ्वी उसकी परिक्रमा करती है। उल्लेखनीय है कि छठी शताब्दी ईसा पूर्व के प्रसिद्ध भारतीय खगोलविद वराहमिहिर ने इससे लगभग 1000 वर्ष पूर्व ही यह बता दिया था कि चंद्रमा पृथ्वी का चक्कर लगाता है और पृथ्वी सूर्य की परिक्रमा करती है। थर्ड नंबर है, हमारी आकाश गंगा के केंद्र की परिक्रमा करने में सूर्य को कितना समय लगता है? हमारी आकाश गंगा के केंद्र की परिक्रमा करने में जो सूर्य को समय लगता है 25 करोड़ वर्ष लगता है। इसका सही जवाब हो जाएगा डी ऑप्शन। सूर्य हमारी आकाश गंगा के अनेक तारों में से एक है। गैलेक्सी में स्थित प्रत्येक तारा इसके केंद्र की परिक्रमा करता है। केंद्र के निकट के तारों को केंद्र से दूर के तारों की अपेक्षा परिक्रमा करने में जो है कम समय लगता है। सूर्य गैलेक्सी के केंद्र से अपेक्षाकृत दूर है।
गैलेक्टिक केंद्र से लगभग 7.94 kppc या 25.896 हजार प्रकाश वर्ष के दूरी तथा 828,000 किलोमीटर प्रति घंटा गति के कारण सूर्य को एक परिक्रमा करने में लगभग 22.5 से 25 करोड़ वर्ष लगते हैं। परिक्रमा की अवधि याद रखिएगा कॉस्मिक ईयर कहलाती है। तो इसका निकटतम जो उत्तर होगा वो होगा डी ऑप्शन। प्रश्न संख्या 4 में पूछा गया है, आपको बताना है कि हमारे अंतरिक्ष में कितने तारामंडल है। हमारे अंतरिक्ष में कितने तारामंडल है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा 88। इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन के अनुसार अंतरिक्ष में कुल 88 तारामंडल है, जिसमें से अधिकांश को दक्षिण गोलार्ध से ही देखा जा सकता है। प्रश्न संख्या 5 है, जिस तारामंडल के तारे ध्रुव तारे की ओर संकेत करते हैं वह है। किस तारामंडल के जो तारे हैं ध्रुव तारे की ओर संकेत करते हैं? तो ये जो तारामंडल मतलब जिस तारामंडल के जो तारे हैं वह सप्त, याद रखिएगा सप्तऋषि। तो जिस तारामंडल के तारे ध्रुव तारे की ओर संकेत करते हैं वह है सप्तऋषि। ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। ध्रुव तारा का जो संकेत है सप्तऋषि तारामंडल से प्राप्त होता है। 6 नंबर है, ग्रह जिसका कोई उपग्रह नहीं है वह कौन सा ग्रह है? उस ग्रह का नाम बताइए जिसका कोई उपग्रह नहीं है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, कई बार यह पूछा गया है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी बुध ग्रह। देखिए सौर मंडल में केवल 2 ग्रह, मर्क्यूरी यानी बुध और वीनस यानी शुक्र। तो बुध ग्रह और शुक्र ग्रह का कोई उपग्रह नहीं है, रट जाइएगा, इंपॉर्टेंट है। बुध और शुक्र ग्रह जो है इनके कोई उपग्रह नहीं है। मंगल के 2, नेपच्यून के 14 ज्ञात उपग्रह हैं, जिनमें ट्रिटोन और मेरिड प्रमुख हैं। 2006 में इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन ने प्राग सम्मेलन में प्लूटो को ग्रह के श्रेणी से बाहर कर दिया है, याद रखिएगा। 7 नंबर है, सौर मंडल का सर्वाधिक गर्म ग्रह कौन सा है? सौर मंडल का सबसे मतलब कि गर्म जो ग्रह है वो कौन सा है, आप बताइए। इसका सही जवाब क्या होगा? बहुत ही महत्वपूर्ण ये प्रश्न है। सौर मंडल का सबसे गर्म मतलब कि सबसे हॉट जो ग्रह है वह है आपका शुक्र ग्रह। सौर मंडल का सबसे गर्म ग्रह शुक्र है, जिसका माध्य तापमान लगभग 464 डिग्री सेल्सियस है। प्रश्न संख्या 8 है, इवनिंग स्टार किस ग्रह को कहते हैं? इवनिंग स्टार किस ग्रह को कहते हैं? तो याद रखिएगा शुक्र ग्रह यानी वीनस को। शुक्र ग्रह को सुबह का तारा, सायं काल का तारा यानी इवनिंग स्टार, मॉर्निंग स्टार, ठीक है। मंगल को लाल ग्रह कहते हैं। बृहस्पति सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह है, जबकि शनि वलयों से युक्त ग्रह है। याद रखिएगा, ये सभी इंफॉर्मेशन बहुत ही महत्वपूर्ण है।
9 नंबर है, पृथ्वी तक पहुंचने के लिए सूर्य से चला प्रकाश समय लेता है लगभग कितना मिनट? देखिए जो सूर्य का प्रकाश है, सूर्य से चला जो प्रकाश है पृथ्वी तक पहुंचने में जो समय लेता है, याद रखिएगा उस समय कितना लेता है, तो 8 मिनट, 8 मिनट, यानी सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। सूर्य से चला प्रकाश पृथ्वी तक पहुंचने में 8 मिनट 19 सेकंड का समय लेता है। इस विद्युत चुंबकीय ऊर्जा तरंगों का जो वेग है याद रखिएगा 1,86,000 मील प्रति सेकंड होता है। तो इसका सही विकल्प हो जाएगा ऑप्शन सी। प्रश्न संख्या 10 है, पृथ्वी को सूर्य की परिक्रमा करने में कितना समय लगता है? पृथ्वी को सूर्य की परिक्रमा करने में लगभग जो समय लगता है वो लगता है 365.25 दिन, बी ऑप्शन। पृथ्वी को सूर्य की परिक्रमा करने में 365.25 दिन या 365 दिन 6 घंटे 9 मिनट 9.51 सेकंड का समय लगता है और इसे सौर दिवस कहा जाता है। सौर वर्ष या सौर दिवस को ट्रॉपिकल वर्ष भी कहा जाता है। ट्रॉपिकल वर्ष एक वसंत विषुव से दूसरे वसंत विषुव के बीच के समय के बराबर होता है। ट्रॉपिकल वर्ष सामान्यतः 365.24 दिनों का होता है और सामान्यतः कैलेंडर में प्रयोग होने वाले वर्ष को ट्रॉपिकल वर्ष कहा जाता है, जिसमें 365 दिन 5 घंटे 48 मिनट 45.2 सेकंड या 365.242 दिन होते हैं। देखिए वर्ष 2000 में अन्य समान वर्षों के तुलना में लगभग 5 मिनट की बढ़ोतरी जो है दर्ज की गई। इसमें 365 दिन 6 घंटे 13 मिनट 9 मिनट का स्थान पे 5 मिनट बढ़ गया तो 13 मिनट और 53.226 सेकेंड यानी 9.51 सेकेंड के स्थान पर जो है गणना की गई। ऐसे वर्षों को परिवर्ष कहते हैं। इसके बाद प्रश्न संख्या 11 है, पृथ्वी परिक्रमण करती हुई प्रति मिनट करीब करीब कितनी दूरी तय कर लेती है? पृथ्वी परिक्रमण करते समय प्रति मिनट करीब करीब जो है कितनी दूरी तय कर लेती है? तो इसका जो उत्तर होगा सही ऑप्शन नहीं दिए गए हैं। पृथ्वी की विषुवत रेखा की परिधि जो है आप देख सकते हैं 40,090.28 किलोमीटर है और इस दूरी को पृथ्वी अपनी धुरी पर 23 घंटे 56 मिनट में तय करती है। यानी पृथ्वी परिक्रमण की जो गति है लगभग 1670 किलोमीटर प्रति घंटे है और इस आधार पर प्रति मिनट पृथ्वी की जो गति है बराबर कितना होगा, गति के बराबर जो पृथ्वी की जो गति है वो होगा 1670 किलोमीटर प्रति मतलब कि प्रति 60 मिनट बराबर 27.8 किलोमीटर प्रति मिनट होगी। तो पृथ्वी की जो गति है प्रति मिनट वो है 1670 किलोमीटर और प्रति 60 मिनट बराबर अगर बात करें तो 27.8 किलोमीटर प्रति मिनट। किसी भी विकल्प में अभिष्ट उत्तर जो है नहीं है तो इसका जो आंसर होगा वो डाउटफुल है। 12 नंबर है, पृथ्वी पर मरुभूमि होने की जो संभावना है अधिक रहती है कहां पर? पृथ्वी पर मरुभूमि होने की जो संभावना है सबसे ज्यादा कहां पर है? इसका सही जवाब क्या होगा बताइए।
इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी, 23 डिग्री अक्षांश के पास। 23 डिग्री अक्षांश के पास जो है मरुभूमि होने की जो संभावना है सबसे ज्यादा रहती है। इसके बाद अगर इसके बारे में अगर बात करें तो देखिए, पृथ्वी पर उष्ण शुष्क मरुस्थलीय जलवायु का विस्तार 15 से 30 डिग्री अक्षांशों के बीच मिलता है। पृथ्वी पर मरुस्थल बनने की चार प्रमुख भौगोलिक स्थितियां, पहला है 30 डिग्री अक्षांशों के आसपास उच्च वायु दाब का पाया जाना, यहाँ हवाएं ऊपर से नीचे जो है उतरती रहती हैं और यहाँ वर्ष भर मौसम जो है साफ बना रहता है। सहारा और ऑस्ट्रेलियन मरुस्थल इसी के अंतर्गत आते हैं। दूसरा है महाद्वीपों के पश्चिमी तट के मरुस्थल 20 से 30 डिग्री अक्षांशों के बीच मिलते हैं। हवाओं की पूर्वी मुखी होने का जो इसका कारण है, ये एक महत्वपूर्ण कारण है। महाद्वीपों के पूर्वी भाग से प्रवेश करने वाली व्यापारिक हवाएं पश्चिमी भाग तक पहुंचते पहुंचते जो है शुष्क हो जाती है। बाजा कैलिफोर्निया यानी उत्तरी अमेरिका, पश्चिमी सहारा यानी उत्तरी अफ्रीका और अटकामा यानी दक्षिण अमेरिका और नामीब दक्षिण पश्चिम अफ्रीका इसी प्रकार के मरुस्थल हैं, याद रखिएगा। तीसरा है पर्वतों की वृष्टि छाया क्षेत्र में स्थित मरुस्थलों में उत्तरी अमेरिका का मरुस्थल जैसे डेथ वैली, पेटागोनिया मरुस्थल अर्जेंटीना में और पेरुवियन मरुस्थल प्रमुख है। चौथा है महाद्वीपों के मध्य भाग में स्थित मरुस्थल जो आर्द्रता भरी हवाओं से दूरस्थ है, इनमें ग्रेट बेसिन मरुस्थल जो कि यूएसए में है, ऑस्ट्रेलियन मरुस्थल और गोबी मरुस्थल। ऑस्ट्रेलियन मरुस्थल और जो गोबी मरुस्थल चीन एवं मंगोलिया में है, इसको ध्यान में रखिएगा। 13 नंबर है, एक प्रभावी कोरियोलिस बल किस कारण होता है? एक प्रभावी कोरियोलिस बल किस कारण होता है? इसका सही जवाब क्या होगा बताइए? इसका सही जवाब हो जाएगा पृथ्वी के घूर्णन के कारण, यानी बी ऑप्शन। इसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। धरातल पर प्रवाहित हवाओं की दिशा वायुदाब तथा पृथ्वी के घूर्णन गति के द्वारा निर्धारित होती है। पृथ्वी की अक्षीय गति से उत्पन्न विक्षेपक बल के कारण हवाओं की दिशा में विक्षेप मतलब कि हो जाता है और इस बल की खोज जीजी कोरियोलिस के द्वारा किए जाने के कारण इनका नाम कोरियोलिस बल पड़ा और इस प्रकार दिए गए विकल्प में एक प्रभावी कोरियोलिस बल का कारण पृथ्वी का घूर्णन है। 14 नंबर है, सौर मंडल का सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? सौर मंडल का सबसे बड़ा ग्रह है बृहस्पति ग्रह, यानी सी ऑप्शन। कैसे? सौर मंडल में आकार के दृष्टि से जो ग्रहों का क्रम है इसको रट जाइएगा, यहां से कई बार प्रश्न पूछे गए। सबसे बड़ा ग्रह है बृहस्पति, जिसका व्यास आप देख सकते हैं 1,42,984 किलोमीटर। इसके बाद है शनि यानी सैटर्न, अरुण, वरुण, पृथ्वी, शुक्र, मंगल, बुध और इसके बाद जो है देखिए इसमें आपको पृथ्वी का जो स्थान है आपको याद रखना है, पहला स्थान और अंतिम स्थान भी ध्यान में रखना है। आकार के दृष्टि से सौर मंडल का सबसे बड़ा जो ग्रह है वह है जुपिटर यानी बृहस्पति।
15 नंबर है, निम्नलिखित में से किस ग्रह का घनत्व सबसे कम है? निम्नलिखित में से किस ग्रह का घनत्व सबसे कम है? इसका सही जवाब क्या होगा? तो देखिए जो घनत्व का जो क्रम है अगर बात करेंगे तो देखिए ऑप्शन में जो दिया गया है, जैसे जो घनत्व सबसे जो कम है, जो सही मतलब इसका जो सही जवाब हो जाएगा शनि। शनि ग्रह का घनत्व सबसे कम है। ठीक है, क्रम के अनुसार अगर बात करें तो देखिए पहले स्थान पे पृथ्वी आएगा, पृथ्वी के बाद बताइए, पृथ्वी के बाद आएगा मंगल ग्रह, इसके बाद आएगा शुक्र ग्रह और इसके बाद आएगा शनि ग्रह। तो याद रखिएगा यहां पर आप देख सकते हैं घनत्व केजी प्रति मतलब कि मीटर क्यूब में दिया गया है। 16 नंबर है, शनि सूर्य के चारों ओर एक चक्कर लगाने में कितना समय लेता है? शनि जो ग्रह है, शनि ग्रह सूर्य के चारों ओर एक चक्कर लगाने में जो समय लेता है वो कितना लेता है? तो 29.5 वर्ष, सी ऑप्शन। सैटर्न यानी शनि सूर्य के चारों ओर एक चक्कर लगाने में 29.4 जो है 29.4 वर्ष जो है पृथ्वी के बराबर समय लेता है। 17 नंबर है, यूरेनस सूर्य के चारों ओर एक परिक्रमा में कितना समय लेता है? बताइए। यूरेनस जो है सूर्य के चारों ओर एक परिक्रमा करने में जो समय लेता है वो लेता है 84 वर्ष। ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। यूरेनस सूर्य ग्रह के अगर बात करें तो जो यूरेनस ग्रह है ये सूर्य के चारों ओर एक परिक्रमा करने में 83.7 पृथ्वी वर्षों का समय लेता है। यूरेनस ग्रह सूर्य के चारों ओर, सूर्य जो सूर्य है एक ग्रह के रूप में है, इसको याद रखिएगा। सूर्य के चारों ओर एक परिक्रमा करने में कितना समय लेता है? तो 83.7 वर्ष, जबकि अपने अक्ष पर 17.2 घंटों में जो है एक चक्कर पूरा करता है। और इसके ग्रहों की मतलब जो अरुण ग्रह है यूरेनस जो है, इसमें जो उपग्रहों की जो संख्या है वो 27 है, याद रखिएगा। 18 नंबर है, जियोडेसी वह विज्ञान है जिससे संबंधित है। जियोडेसी जो विज्ञान है ये किससे संबंधित है आपको बताना है। तो देखिए जियोडेसी वह विज्ञान है जिसका जो संबंध है पृथ्वी के आयाम की माप से, यानी इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी। इसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। याद रखिएगा जियोडेसी पृथ्वी के तीन मूलभूत गुणों को सटीक रूप से मापने और समझने का विज्ञान है। ये गुण है पृथ्वी का ज्यामितीय आकार, अंतरिक्ष में पृथ्वी का अभिविन्यास और पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र। इसके साथ ही यह समय के साथ उपयुक्त गुणों में परिवर्तन का भी अध्ययन करता है। इस प्रकार जियोडेसी है वह विज्ञान है जो पृथ्वी के आयाम के माप से संबंधित है। 19 नंबर है, किसी स्थान का मानक समय निर्धारित करने का जो आधार होता है वो क्या होता है? जो स्टैंडर्ड टाइम होता है इसे निर्धारित करने का जो आधार है वो क्या है आप बताइए। तो प्रधान मध्य प्रधान मध्याय रेखा जो है इसका जो है आधार होता है, तो डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। प्रधान देशांतर को अंतर्राष्ट्रीय देशांतर रेखा या ग्रीनविच देशांतर के नाम से भी जाना जाता है। यह रेखा इंग्लैंड के ग्रीनविच स्थित रॉयल ग्रीनविच ऑब्जर्वेटरी से होकर गुजरती है। शून्य अंश देशांतर पर स्थित किस जो शून्य अंश है देशांतर पर स्थित इसी रेखा के द्वारा अंतर्राष्ट्रीय मानक समय का यानी स्टैंडर्ड टाइम का निर्धारण किया जाता है। 180 डिग्री देशांतर रेखा को अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा यानी इंटरनेशनल डेट लाइन के नाम से जाना जाता है। प्रधान मध्याय रेखा निम्नलिखित देशों से होकर गुजरती है। जो प्रधान मध्याय रेखा है किन किन देशों से होकर गुजरती है? तो यूनाइटेड किंगडम से, फ्रांस से, स्पेन से, अल्जीरिया से, माली से, बुर्किना फासो से, टोगो से, घाना से और अंटार्कटिका से। याद रखिएगा। तो प्रधान जो मध्याय रेखा है किन किन देशों से होकर गुजरती है, इसको रट जाइएगा, इंपॉर्टेंट है। पहला United Kingdom, France, Spain, Algeria, Mali, Burkina Faso, Togo, Ghana और अंटार्कटिका, दक्षिणी ध्रुव। प्रश्न संख्या 20 है, अंतर्राष्ट्रीय दिनांक रेखा यानी इंटरनेशनल डेट लाइन खींची जाती है। अंतर्राष्ट्रीय दिनांक रेखा खींची जाती है, किससे होकर खींची जाती है? याद रखिएगा, इसका सही जवाब हो जाएगा, इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी, प्रशांत महासागर से होकर। देखिए, प्रशांत महासागर से होकर जो है जो अंतर्राष्ट्रीय दिनांक रेखा है ये खींची जाती है। अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा पृथ्वी पर ऐसी प्रतिबिंब रेखा होती है जो दो क्रमागत कैलेंडर दिनों को अलग करती है। यह ग्रीनविच यानी इंग्लैंड से 180 डिग्री विपरीत दिशा में प्रशांत महासागर से होकर गुजरती है। उल्लेखनीय है कि जहां कोई स्थल भाग पड़ता है इसे मोड़ दिया जाता है। 21 नंबर है, निम्नलिखित में से कौन महाद्वीप क्षेत्रफल के अनुसार सबसे बड़ा है? वह कौन सा महाद्वीप है जो क्षेत्रफल के अनुसार सबसे बड़ा है? इसका सही जवाब क्या होगा आप बताइए। इसका सही जवाब हो जाएगा अफ्रीका महाद्वीप यानी बी ऑप्शन। देखिए, अगर बात करें तो विश्व में कुल 7 महाद्वीप हैं, जिनमें से एशिया क्षेत्रफल के दृष्टि से सबसे बड़ा है। इसका क्षेत्रफल आप देख सकते हैं। अन्य महाद्वीपों के जो क्षेत्रफल है, अफ्रीका का आप देख लीजिए, उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका, अंटार्कटिका, इसके बाद यूरोप और ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया सबसे छोटा महाद्वीप है, याद रखिएगा। 22 नंबर है, निम्नलिखित में से किस महाद्वीप में सबसे अधिक देश हैं? किस महाद्वीप में सबसे अधिक कंट्री है? इसका सही जवाब क्या होगा बताइए। देखिए, इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी, अफ्रीका। अफ्रीका महाद्वीप में सबसे अधिक जो है कंट्री है। सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। अफ्रीका महाद्वीप में देशों की जो संख्या है 54 है, यूरोप में 51 है, एशिया में 50 है, उत्तरी अमेरिका में 23 है और दक्षिणी अमेरिका में 12 है।
सर्वाधिक उत्तरी दक्षिणी लंबाई वाली सीमा वाला जो देश है वो कौन सा है? सर्वाधिक उत्तरी दक्षिणी लंबाई वाली सीमा वाला जो देश है वो है आपका, याद रखिएगा, ऑप्शन डी चिली है, चिली। दिए गए विकल्पों में मुख्य भूमि के अक्षांशीय विस्तार के दृष्टि से सर्वाधिक उत्तर दक्षिणी अक्षांशीय लंबाई वाला जो देश है वो चिली है। 24 नंबर है, निम्नलिखित में से किस देश में सर्वाधिक द्वीप हैं? वह कौन सा देश है जहां पर द्वीपों की संख्या सबसे ज्यादा है? इसका सही जवाब है इंडोनेशिया, यानी बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है, याद रखिएगा। यहां पर आप देख सकते हैं इंडोनेशिया में महाद्वीपों की संख्या ये आप देख सकते हैं कितना है, तो 17,508 है। फिलीपींस में 7,641 है, मालदीव में 1,192 है और क्यूबा में 4,195 है। आगे बढ़ते हैं प्रश्न संख्या नेक्स्ट। देखिए अगर बात करें तो 25 नंबर में जो प्रश्न पूछा गया, प्रश्न संख्या 25, निम्न में से कौन सा द्वीप क्षेत्रफल में सबसे बड़ा है? तो आपको मालूम है वह कौन सा द्वीप है जो क्षेत्रफल में सबसे बड़ा है, क्षेत्रफल के अनुसार ये बड़ा द्वीप है, वह आपका। तो ऑप्शन को देखिए, एनालिसिस कीजिए और बताइए इसका सही जवाब क्या होगा। तो विकल्प में बोर्नियो दिया गया है, बोर्नियो जो है क्षेत्रफल में सबसे बड़ा है। ऑप्शन के अनुसार दिए गए विकल्पों में बोर्नियो का क्षेत्रफल सबसे ज्यादा है, ये बड़ा है, जबकि मेडागास्कर, सुमात्रा, ग्रेट ब्रिटेन का जो क्षेत्रफल है वो आप देख सकते हैं कम है इससे। 26 नंबर है, निम्नलिखित में से कौन सा देश भौगोलिक क्षेत्रफल के दृष्टि से सीमा रहित सबसे बड़ा देश है? कौन सा देश भौगोलिक क्षेत्रफल के दृष्टि से सीमा रहित सबसे बड़ा देश है? सबसे बड़ा जो देश है वह है आपका जापान, सी ऑप्शन। तो देखिए भौगोलिक क्षेत्र के दृष्टि से सीमा रहित सबसे बड़ा देश जापान है। ऐसा देश जिसकी सीमा किसी अन्य देश के भूमि के साथ संलग्न नहीं होती है, नहीं मिलती है, उसे सीमा रहित देश कहते हैं। यह देश चारों ओर से समुद्र के द्वारा घिरा होता है। प्रश्नानुसार सर्वाधिक सीमा रहित भौगोलिक क्षेत्रफल वाला जो देश है वो जापान है, जिसका क्षेत्रफल आप देख सकते हैं कितना 3,77,915 वर्ग किलोमीटर है। इसके बाद फिलीपींस का आप देख सकते हैं, न्यूजीलैंड का देख सकते हैं, क्यूबा का भी देख सकते हैं। तो सही विकल्प आपका सी हो जाएगा। 27 नंबर है, भौगोलिक क्षेत्र के दृष्टि से जापान का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? भौगोलिक क्षेत्र के दृष्टि से जापान का जो सबसे बड़ा द्वीप है वो कौन सा है? इसका सही जवाब हो जाएगा होन्सु, ऑप्शन बी। देखिए अगर बात करें तो जापान मुख्यतः चार द्वीपों होक्काइडो, होन्सु, शिकोकू और क्यूशू का समूह है। यहां से कई बार प्रश्न पूछे गए तो रट जाइएगा। होक्काइडो, होन्सु, शिकोकू और क्यूशू का यह समूह है। चारों द्वीपों में होन्सु सबसे बड़ा है और जापान की राजधानी टोक्यो इसी द्वीप पर स्थित है। किस पर? होन्सु पर। 28 है, ग्रीनलैंड निम्न देशों में किस देश का भाग है? ग्रीनलैंड निम्न देशों में से किस देश का एक भाग है?
तो देखिए इसका सही जवाब हो जाएगा जो ग्रीनलैंड है वो किस देश का भाग है? तो डेनमार्क का। ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। ग्रीनलैंड क्षेत्रफल के दृष्टि से विश्व का बृहत्तम द्वीप है। ग्रीनलैंड डेनमार्क के अधीन है। नुक ग्रीनलैंड का सबसे बड़ा और राजधानी नगर है। नुक की समुद्र तल से जो ऊंचाई है 1 से 3 मीटर तक है। आगे बढ़ते हैं प्रश्न संख्या 29, महाद्वीपीय बहाव का सिद्धांत किसके द्वारा विकसित किया गया है? महाद्वीपीय बहाव का जो सिद्धांत है किसके द्वारा मतलब कि विकसित किया गया था? तो ए वेगनर के द्वारा, ऑप्शन बी। महाद्वीपीय बहाव का जो सिद्धांत है कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी जो है अल्फ्रेड वेगनर के द्वारा विकसित किया गया था। वेगनर के अनुसार लगभग 20 करोड़ वर्ष पहले पेंजिया का विभाजन आरंभ हुआ। पेंजिया पहले दो बड़े महाद्वीपों पिंडो लॉरेशिया और गोंडवाना लैंड के रूप में जो है मतलब कि ये दो बड़े द्वीपों के रूप में दिखता था। उत्तरी और दक्षिणी भूखंडों के रूप में यह विभक्त हुआ। इसके बाद लॉरेशिया और गोंडवाना लैंड धीरे धीरे अनेक छोटे हिस्सों में बढ़ गए जो आज के महाद्वीप के रूप में दिखाई देते हैं। 30 है, देखिए 30 नंबर है, आग्नेय चट्टानों के लिए निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? तो आग्नेय चट्टान के संदर्भ में कुछ कथन दिए गए हैं, आपको बताना है कि इसमें जो कथन सत्य है वो कौन कौन सा कथन जो है सत्य है। तो आग्नेय चट्टान के संदर्भ में अगर बात करें तो वे क्रिस्टलीय तथा अक्रिस्टलीय दोनों मतलब कि प्रकृति के होते हैं। तो सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है, इसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। आग्नेय चट्टान पिघले मैग्मा का जो पिघला हुआ मैग्मा होता है इसके ठंडा होना और ठोस होने से बनती है। तो आग्नेय चट्टान कैसे बनती है? पिघले मैग्मा के ठंडे या ठोस होने से बनती है। ये रवेदार होती हैं, परतें नहीं पाई जाती, पूरा जीवाश्म में भी नहीं पाए जाते हैं। आग्नेय चट्टानों का संबंध प्रायः ज्वालामुखी क्रिया से होती है, पानी का प्रवेश बहुत कम होता है। 31 है, अवसादी शैलों के लिए निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? तो बताइए जो सेडिमेंट्री रॉक्स है इसके संदर्भ में जो कथन दिया गया है कौन सा कथन सत्य है? तो अवसादी जो चट्टान है इसके संदर्भ में जो कथन दिया गया है वो है सी ऑप्शन, ये शैले स्तरों में निक्षेपित हैं, ये बिल्कुल सत्य कथन है। देखिए अगर बात करें तो अवसादी शैलों का निर्माण अवसादों के एकत्रीकरण के फलस्वरूप होता है। इनमें जीवाश्म पाए जाते हैं, परतें पाई जाती हैं, किंतु ये शैले रवेदार नहीं होते। 32 है, निम्नलिखित में से कौन से कथन एस्कर और ड्रमलिन के संबंध में है? कौन सा जो कथन है एस्कर और ड्रमलिन के संबंध में है? इसका सही जवाब क्या होगा बताइए। देखिए 30 जो आपका 32 है इसका जो सही जवाब हो जाएगा, देख लेते हैं एस्कर और ड्रमलिन के संबंध में जो सही जवाब हो जाएगा, पहला एस्कर क्रूड बेडेड बजरी और रेत की लकीरें हैं, क्या यह सही है?
क्या यह सही है या नहीं? बिल्कुल सही है। ड्रमलिन ज्यादातर बोल्डर और मिट्टी के बने होते हैं, यह भी सही है। तीसरा कथन है अंडे की टोकरी असलाकृति एस्कर युक्त इलाकों की विशेषता है। तीसरा कथन सत्य नहीं है। पहला दूसरा कथन जो है बिल्कुल सत्य है। चौथा कथन देखते हैं। चौथा कथन है कि जबकि एस्कर ग्लेशियरों की धाराओं के द्वारा निर्मित होते हैं, ड्रमलिन ग्लेशियर के क्रियाओं से उत्पन्न होते हैं। बिल्कुल सत्य है। तो पहला, दूसरा और चौथा कथन सत्य, बी ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन है। ग्लेशियरों या हिम के पिघलने से प्राप्त जलधाराओं के द्वारा मलबा के निक्षेपण से निर्मित एस्कर लंबे, संकरे और कटक होते हैं, जिनके किनारे तीव्र ढाल वाले होते हैं। एस्कर की जो संरचना है बजरी, रेत तथा कंकड़ पत्थर के द्वारा होती है। हिमनद के निक्षेप के द्वारा निर्मित स्थल स्वरूपों में ड्रमलिन गोलाश्म मृत्तिका के द्वारा निर्मित एक प्रकार के ढेर या टीले होते हैं, जिनका आकार उल्टी नौका या कटे हुए उल्टे अंडे के समान होता है। अंडे की टोकरी असलाकृति ड्रमलिन युक्त इलाकों की विशेषता है। ड्रमलिन ग्लेशियर के क्रिया से उत्पन्न होते हैं। 33 नंबर है माउंट एटना है। माउंट एटना क्या है? इसका सही जवाब क्या होगा बताइए। माउंट एटना एक ज्वालामुखी है। सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। माउंट एटना एक सक्रिय ज्वालामुखी है जो इटली के सिसिली द्वीप के पूर्वी तट पर स्थित है और इसकी सर्वोच्च ऊंचाई 3350 मीटर है। तो 34 नंबर में पूछा गया मौना लोआ किसका उदाहरण है? मौना लोआ किसका उदाहरण है? तो आपको मालूम है मौना लोआ सक्रिय ज्वालामुखी का उदाहरण है। कमेंट करके बताइए कि जो मौना लोआ है ये कहां पर स्थित है। देखिए मौना लोआ जो है याद रखिएगा, यह जो है हवाई द्वीप यानी संयुक्त राज्य अमेरिका में स्थित एक सक्रिय ज्वालामुखी है, इसको याद रखिएगा। 35 नंबर है 2004 के हिंद महासागरीय भूकंप तथा उससे परिणामित सुनामी के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? जो कथन सही नहीं है आपको बताना है। तो देखिए इसमें कथन ए जो दिया गया है बिल्कुल सही है, बी भी बिल्कुल सही है, लेकिन जो कथन सी है, सी में दिया गया है कि वर्तमान अनुमानों के अनुसार भूकंप जनित सुनामी ने समुद्र में डूब गई अनगिनत लाशों के अतिरिक्त 50 लाख से अधिक लोगों को मौत के घाट उतारा। सी ऑप्शन जो है बिल्कुल सत्य नहीं है, यानी करेक्ट ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। इसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। 26 दिसंबर 2004 को हिंद महासागर स्थित इंडोनेशिया के सुमात्रा द्वीप के पश्चिमी भाग पर समुद्र के अंदर आए रिक्टर स्केल पर 9.1 से 9.3 तीव्रता के भूकंप से उत्पन्न सुनामी लहरों से लगभग 2 लाख लोगों की मृत्यु हुई। देखिए सुनामी से संबंधित दिए गए जो तथ्य है, जैसे कथन ए कह रहा है कि शक्तिशाली भूकंप से 1200 किलोमीटर लंबी भ्रंश रेखा का 15 मीटर तक जो है मतलब कि अंतःक्षेपण हुआ। यह जो अंतःक्षेपण है बर्मी प्लेट के नीचे भारतीय प्लेट के खिसकने से हुआ, ये कथन सही है। कथन बी कह रहा है कि हिंद महासागर में उठी इन सुनामी लहरों का प्रभाव इंडोनेशिया से लेकर पूर्वी अफ्रीका तट तक जो है देखने को मिला। अधिकेंद्र से लगभग 8000 किलोमीटर की दूरी पर दक्षिण अफ्रीका में 8 व्यक्ति, वही जो है सोमालिया में 300 से अधिक व्यक्ति मारे गए थे। इससे लगभग 11 देश प्रभावित हुए थे। कथन सी है, इन सुनामी लहरों से लगभग 2 से 3 लाख लोगों के मारे जाने की जो है संभावना व्यक्त की गई, न कि 50 लाख। यह कथन पूर्ण रूप से गलत है। विकल्प डी सत्य है। भूकंप प्रभावित भ्रंश रेखा की द्विक स्थिति लगभग जो है उत्तर दक्षिण दिशा में थी, जिसे सुनामी लहरों की प्रबलतम शक्ति पूर्व पश्चिम दिशा में थी। परिणामतः क्या हुआ कि बांग्लादेश में बहुत कम लोग हताहत हुए। 36 नंबर है, विश्व की सबसे ऊंची चोटियां किस प्रकार के पर्वतों में पाई जाती हैं? बताइए, विश्व की सबसे ऊंची चोटियां किस प्रकार के पर्वतों में पाई जाती है? तो याद रखिएगा इसका सही जवाब हो जाएगा नवीन मुड़दार पर्वत। किन पर्वतों में या किन चोटियों में सबसे ऊंची चोटियां किन प्रकार के पर्वतों में पाई जाती है? तो नवीन मुड़दार पर्वतों में। विश्व की सर्वोच्च चोटी जो है माउंट एवरेस्ट या सागरमाथा या चोमोलुंगमा, जिसकी ऊंचाई कितनी है? 8848.86 मीटर सहित प्रथम 10 सर्वोच्च चोटियां हिमालय पर्वत श्रेणी में स्थित है। हिमालय पर्वत एक नवीन मोड़दार या वलित पर्वत है। स्पष्ट है कि अधिकांश विश्व की जो सर्वोच्च चोटियां इन्हीं वलित पर्वतों में ही स्थित हैं। विश्व की सर्वाधिक लंबी पर्वत श्रृंखला है। विश्व की सबसे सर्वाधिक लंबी पर्वत जो श्रृंखला है वह है एंडीज पर्वत श्रृंखला। बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। प्रश्न संख्या आपका जो, अच्छा इसमें जो कुछ पॉइंट है इसको पहले डिस्कस कर लेते हैं, इसके बाद जो है प्रश्न संख्या 38 को डिस्कस करेंगे। एंडीज दक्षिण अमेरिका के प्रमुख और विश्व के सबसे लंबी पर्वत श्रेणी है। इसकी लंबाई लगभग 7200 किलोमीटर है। रॉकी पर्वत उत्तरी अमेरिका के प्रमुख वलित पर्वत श्रेणी है। इसकी लंबाई लगभग 4800 किलोमीटर है। हिमालय पर्वत दक्षिण एशिया में भारत के उत्तरी सिरे पर स्थित है। इसकी लंबाई लगभग 2500 किलोमीटर है। 38 नंबर है कोकोस, याद रखिएगा कोकोस प्लेट किन के बीच पाई जाती है? कोकोस प्लेट किन के मध्य पाई जाती है? इसका सही जवाब क्या होगा? तो कोकोस प्लेट जो है मध्य अमेरिका तथा प्रशांत प्लेट के बीच में पाई जाती है। ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। कोकोस प्लेट मध्य अमेरिका के पश्चिमी तट तथा प्रशांत प्लेट के मध्य पाई जाती है। 39 है, संयुक्त राज्य अमेरिका का रस्ट बाउल निम्नलिखित में से किस प्रदेश से संबंधित है? रस्ट बाउल किस रस्ट बाउल जो है किस प्रदेश से संबंधित है? तो इसका सही जवाब क्या होगा? इसका सही जवाब हो जाएगा मतलब ऑप्शन ई। इसके बारे में डिस्कस करेंगे। रस्ट बाउल या रस्ट बेल्ट संयुक्त राज्य अमेरिका का उत्तर पूर्वी क्षेत्र है। यह लौह उत्पादन करने वाला आर्थिक क्षेत्र है। इसमें इलिनॉयस, याद रखिए इलिनॉयस, इंडियाना, मिशिगन, ओहियो तथा पेंसिल्वेनिया का क्षेत्र शामिल किया जाता है। इसमें ग्रेट लेक्स प्रदेश, पिट्सबर्ग प्रदेश आदि शामिल हैं और एक से अधिक विकल्प जो है इसमें सही है। 40 नंबर है, किलिमंजारो है एक क्या है? किलिमंजारो क्या है आपको बताना है। तो याद रखिएगा किलिमंजारो एक वोल्केनो है, ठीक है, यानी ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। किलिमंजारो पर्वत तंजानिया के उत्तर पूर्वी भाग पर स्थित है। इसका पूर्व नाम कैसर विल्हेल्म स्पिट्ज मतलब कि था और यह एक आग्नेयगिरी या ज्वालामुखी पर्वत है, वोल्केनो पर्वत है। तो इसका लोकेश आप जो है अगर विश्व का आप भूगोल अगर डिस्कस कर रहे हैं तो आपको मैप का जो है मैप निकालना चाहिए, एटलस निकाल लेना चाहिए और जो भी लोकेशन है आप उसको देखते रहिए, खुद से जो है सर्च कीजिए, आपको जो है यहां से 2-4 नंबर आपके बनने की संभावना ज्यादा हो जाती है। तो मैप से भी रिलेटेड प्रश्न पूछे जाते हैं। 41 है, गोबी का मरुस्थल है। अब बताइए लोकेशन, आपके पास अगर एटलस अवेलेबल है तो आप गोबी का जो मरुस्थल है, आप गोबी के मरुस्थल को देखिए, लोकेट कीजिए और बताइए इसका सही जवाब क्या होगा। तो जैसे गोबी का जो मरुस्थल है चीन में है, तो चीन में कहां पर है आपको लोकेट करना चाहिए, ठीक है। इसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। देखिए गोबी मरुस्थल उत्तरी चीन और दक्षिणी मंगोलिया में स्थित एक विशाल मरुस्थल है। इसी के साथ आज का सेशन समाप्त करते हैं। नेक्स्ट सेशन में जोहान्सबर्ग विख्यात है, इससे स्टार्ट करेंगे, यानी प्रश्न संख्या 42 से जो है हम लोग स्टार्ट करेंगे। आप अपना प्रतिक्रिया देते रहिए, आपके प्रतिक्रियाओं का हमें बेसब्री से इंतजार रहता है। जिन लोगों ने Telegram channel, Telegram quiz group, Facebook page, Instagram को ज्वाइन नहीं किया है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक है, आप ज्वाइन कर सकते हैं। और कहीं भी किसी भी टॉपिक में किसी भी प्रश्न में कोई भी डाउट हो आप कमेंट कीजिए या फेसबुक पेज या इंस्टाग्राम पे जो है हमारे साथ कन्वर्सेशन कीजिए, आपके डाउट को क्लियर किया जाएगा। Thank you, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में।